कट्यार के सावनपुर गाओं में दो पक्षों की लडाई देखने गई युवती को गोली लगने से हुई मौत शौका कराया गया पोस्ट मौटम बलिया सलोन थाना चेत्र के सावनपुर गाओं में हुए इस घट्ना के बारे में बताया जा रहा है कि जमीनी विवात को लेकर दो पक्षों में लडाई जगडा हो रहा था लडाई जगडा और हो हल्ला की आवाज सुनकर पडूस की रहने वाली 18 वर्षी रूवी कुमारी ज सुगों ने तरातर गोली चला दी घट्ना में रूवी को एक सीने में एक पेट के पास गोली लगए और उसकी मौत हो गए घट्ना सुगए साड़े 6 बजे की बताई जा रही है महिंद्रा और मंटू के बीच जमीन को लेकर जगडा हो रहा था वहीं घट्ना की सूश्रा मि कि नाम चे गवार मन्तूक मारे सिली बुले च्या यह कैंटा गोली लागे यह अपक अधर की नाम उन्हीं जोटर प्भू पूहां गोली लागे प्लूक है अच्छे तक तर को जगरा आता ने चल्के तो नीचल की जगरा आज़री की ना मंखोत हो तो तो मधूराज एक्सरे में जाना एक्सरे में एक्सरे में कि अगरा गया और किसके द्वारा मारा गया है नामचा रूबी रूबी कुमारी है उमर कितना है अधारों में थे साधी सुधा था या अकवार था गोली कौन मारा उसको मेंदर आ रहा है कहां कहा है गोली क्यों मारा रहा है कि में लड़ाय करें लिए कौन लड़ाय कर रहा था दोनों लड़ाय कर रहा है लड़ाय करने के बीच में क्या हुआ जो गोली मार दिया इसको ऐस्मा अधारों लोग जहा अघिया करें गूतो चैटा भ्तिचारा उन लो जैघ यहीजरों देखने के लिए गया ओजदा हिए उसकब गूलिचलाया उसका बेटा कूली चलाया इसका बक आपने उड़ी चलाया इसका पन्ली चलाया बिचतार करशला इस पर मेरी आफ़नत क्यों चलाय तई लिए उसका लेया नाम था डॉल्यु आ देखने के लिए है लटाएल दूर में था तेला याओगा अब बंद करें जो मैं। शोड़े दिलिए जोड़े दिलिए जोड़े